जाई श्री महाकाल, जाई श्री महाकाल दोस्तो आप सभी का डॉक्टर रोमचो यूडियूब चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आभारे यदि दोस्तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया है, चैनल से आपने ही जुड़े हैं तो आप सभी समय निविदन करना चाहता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल से जुड़ जाए, ताकि आपको हमेशा निशुल्ग जोतिश परामरत के साथ, मोटिवेशनल से वीडियो और जोतिश के बारे में वो सभी जानकारी सरलता से और सहस्ता से हासिल हो चैनल को सबस्क्राइब करें, चैनल को जुड़ें और कमेंट्स में जईशुरी महावकाल जरूरर लिखें, उसी कड़ी में हम आज आप किराशी के लिए बात करने वाले हैं कि वास्तू दोस्तं एक बहुत बढ़ी समास्या है, लोग वास्तू दोस्त के लिए कही सारी पर बहुत गलत भ्रहम है एक बार सबसे पहली बता दूँ दक्षिन मुख का जो ग्रह है वो लगभक हमारे देश के 80 से 55% लोगों पर वो फलीफूत होते हैं मतलब वो अच्छे होते हैं उसमें जीवन में बहुत सारी परिशानिया है तो वो परिशानिया हल हो जाती है और दक्षिन मुख का मकानों कहीं सारे लोग आप जितने भी महान हस्तिया हैं जितनी भी हस्तिया सभी का घर प्रेतर छों कि tab हदा उनिर्म के schizophrenia दक्षिनमुकि है, तो अपने मन से ये ब्रहम हामेशा निकाल दीजे कि ये घर तो दक्षिनमुकी इसे नहीं लेना चाहिए, गोस्तों मेरा lotus व्यक्तिकात अनुभाव है जिंदिगी का कि मैने अनुभाव किया, research कि कि दक्षिन catching क्यों कि गर है वो हर व्यक्ति को भारतियों को खास कर भारतियों को बहुत जादा तो सबसे पहली और मुख के बाद इस बात को अच्छे से बिटा ले कि वास्तु दोश में कहीं भी इस चीज का जिक्र नहीं है कि दक्षिन दिसा में मकान नहीं होना चाहिए नहीं होना चाहिए अगर और जोतिश के जब गोपनीता में जब जाया जाता है डीपली में जाया तो एक बात बहर निकल जाती है कि अगर आपको उन्रती चाहते हैं तो दक्षिन मुख के कम अकान ले है दूसरी बात है आप मालने ज़े बहुत सारी परिशानी हो एगर तो इस तरह से है कोश निकला है कोण निकला है नहर मुखी है गाए मुखी है कई सारे तकलीफ LAUGHTER होती ह करें कि कोई भी व्यक्ति अंदर आए तो सबसे पहले नजर वहाँ जाए मन्दब इस तरह का मेरा कहना है अगर दोस्तों आप ये करते हैं तो सभी वास्ति दोस्त आपके निवारान हो जाएंगे अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें और अपना कमेंट जरूर करें जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल